नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Kisan Tak में। मैं हूँ आपके साथ sandhya bisht. बात करेंगे मौसम को लेकर। जिस तरीके से देश भर के कई राज्यों में अब गर्मी सताना शुरू कर चुकी है, तो ऐसे में जानेंगे कि IMD के द्वारा heat wave की चेतावनी किन किन राज्यों में जारी की गई है, तो क्या कहता है IMD का पूर्वानुमान, एक नजर डालते हैं मैप की ओर। तो दोस्तों आपके सामने आज का मैप है, जहाँ पर आप देखेंगे कि उत्तर से लेकर पूर्वी भारत लगातार गर्मी की चपेट में है, जहाँ पर आप देख सकते हैं लाल कलर के जो ये निशान दिख रहे हैं, ये heat wave की चेतावनी जारी की गई है, जिसमें से कौन-कौन से राज्य हैं एक बार नाम आपको बता दूँ। मराठवाड़ा हो गया और साथ ही साथ नीचे की तरफ बात करेंगे तो रायलसीमा हो गया, और ये देखिए कोस्टल कर्नाटक, यहाँ पर भी गर्मी का कहर जारी है। और साथ ही साथ ओडिशा की अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी छत्तीसगढ़, ओडिशा ये वो राज्य हैं जहाँ पर गर्मी का सितम लगातार जारी है। नीचे की तरफ बात करेंगे तो देखिए केरल में भले ही हवा की तेज गति है, लेकिन यहाँ पर भी heat wave की चेतावनी जारी की गई है। ऊपर की तरफ नजर डालेंगे तो वेस्ट बंगाल में भी कई ऐसे जगह हैं, इलाके हैं जहाँ पर अभी गर्मी प्रचंड रूप धारण कर चुकी है, लेकिन कुछ ऐसे राज्य भी हैं जहाँ पर अभी बारिश की गतिविधि देखने को मिल रही है। खासतौर पर अरुणाचल प्रदेश की बात की जाए और यहाँ पर वेस्ट बंगाल और सिक्किम की बात की जाए तो यहाँ पर कई जगह पर मौसम में परिवर्तन लगातार देखने को मिल रहा है, बारिश की गतिविधि लगातार जारी है। अब बात करते हैं कि अगले 24 घंटे में कैसा रहेगा देश भर का मौसम। तो दोस्तों आपके सामने ये 6 तारीख का यानी कि 6 अप्रैल का मैप खुल चुका है, जहाँ पर आप देखेंगे कि अभी पूरी तरीके से कई राज्यों में हवा की भले ही तेज गति है, लेकिन गर्मी अब प्रचंड रूप दिखाना शुरू कर चुकी है। और IMD के द्वारा ये कहना है कि लू की स्थिति अभी कुछ दिन तक लगातार जारी रहने वाली है, कई राज्यों में लू सताएगी। तो आप ये देखिए विदर्भ हो गया और साथ ही कर्नाटक के कई जगह हो गए। नीचे की तरफ नजर डालेंगे केरला में भी अभी लू को लेकर Alert जारी हुआ है, रायलसीमा में भी इसी तरीके की स्थिति बनती नजर आ रही है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर हवा की तेज गति नजर आ रही है। वहीं ऊपर की तरफ झारखंड में अगर नजर डालेंगे तो ही, heat wave की स्थिति यहाँ पर भी बनती नजर आ रही है। बाकी राज्यों की अगर मैं बात करूँ तो बाकी राज्यों में बिहार हो गया और उड़ीसा हो गया और बाकी वेस्ट बंगाल के कुछ इलाके, यहाँ पर भी heat wave की स्थिति बनती नजर आ रही है। और बाकी राज्यों की अगर बात करें तो वेस्ट बंगाल, सिक्किम में हवा की तेज गति के साथ हल्की बा, बारिश बूंदाबांदी होने की स्थिति बनती नजर आ रही है। अरुणाचल प्रदेश में भी कुछ इस तरीके की स्थिति बनती नजर आ रही है। और यहाँ पर देखिए ईस्ट राजस्थान में हवा की तेज गति यानी कि मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। हालाँकि delhi एनसीआर की अगर बात करें तो आज यहाँ पर भी जो और दिन तेज धूप खिली रहती थी वो नहीं है, हल्के बादल छाए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से ईस्ट राजस्थान में भी कुछ इसी तरीके की स्थिति बनती नजर आ रही है। बाकी वेस्ट मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो यहाँ पर भी हवा की तेज गति साफ तौर पर नजर आ रही है। बाकी राज्यों की अगर बात की जाए तो देखिए यहाँ पर मध्य प्रदेश के कई इलाके जहाँ पर मौसम में तब्दीली देखने को मिल रही है और खास तौर पर अगर दिल्ली एनसीआर के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बादल छाए रहने की उम्मीद है और कुछ दिनों में शायद हो सकता है कि फिर से गर्मी का कहर देखने को मिल सकता है। पहाड़ी क्षेत्रों की अगर मैं बात करूँ तो देखिए पाँच तारीख को पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हुआ था, जिसका असर पश्चिमी राज्यों पर देखने को मिला था। कई जगह पर बारिश हुई थी, कई जगह पर ओलावृष्टि के साथ साथ बर्फबारी भी देखने को मिली थी। लेकिन अब कुल मिलाकर 40 से पार हो चुका है कई राज्यों में तापमान, तो ये समझा जा सकता है कि गर्मी अभी भी प्रचंड रूप ले सकती है आने वाले दिनों में। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए और मौसम की जानकारी पाने के लिए आप देखते रहिए Kisan Tak.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।